नमस्कार। पिछले वीडियो में हमने ब्रह्मचर्य और सेक्स के बारे में जाना। उसमें ब्रह्मचर्य का एक महत्वपूर्ण अंग है संयमित मैथुनचर्या, और संयमित मैथुनचर्या के लिए जरूरी है वाजीकरण। तो चलिए इस वीडियो में हम बात करते हैं वाजीकरण के ऊपर। ayurveda के आठ अंग हैं, उसमें से काय चिकित्सा, शालक्य चिकित्सा, शल्य तंत्र, अगद तंत्र, भूत विद्या और कौमारभृत्यम, ये छह तो बहुत महत्वपूर्ण है ही, लेकिन अंतिम दो जो अंग है वो है वाजीकरण और रसायन। अब आपको बता दें कि वाजीकरण और रसायन, इसमें से आज हम जो बात करेंगे वाजीकरण, तो सबसे पहले देखते हैं वाजीकरण है क्या। इसको बहुत व्यवस्थित रूप से समझने की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि ये कंसेप्ट पूरा ayurveda का ही है, बाकी कोई भी जगत की पद्धति और पथी में ये कंसेप्ट है ही नहीं। थोड़ा बहुत विचार यूनानी पथी में किया गया है, लेकिन वो मात्र और मात्र सेक्स टॉनिक तक सीमित रह गए हैं। लेकिन ayurveda का ये कंसेप्ट है वाजीकरण का, वो धर्म से विरुद्ध तो है ही नहीं, लेकिन धर्मानुसार जो काम की काम का साइंस है और जो एक काम का प्रारूप है और उसके अनुसार जो औषधियाँ है और जीवन शैली है, उसकी बात हम वाजीकरण में देखेंगे। भगवत गीता जैसे ग्रंथ में भी काम को स्वीकृति दी गई है। इसके लिए भगवान कृष्ण ने भी बताया है कि धर्माविरुद्ध भूतेषु कामोस्मि भरतर्षभ, यानी कि धर्म से अविरुद्ध ऐसा काम ओ उसकी तो मेरी ही विभूति जान। तो ये जो काम है, जो एक अनिवार्य अंग है जीवन का, उसके संबंधित जो ayurveda का एक अंग निकला उसको वाजीकरण कहा जाता है। तो अब देखते हैं सबसे पहले वाजीकरण का शब्दार्थ, यानी कि वाजीकरण की निरुक्ति। अब हम देखते हैं कोई भी एक जो शास्त्र है उसकी सबसे प्रथम शब्दार्थ और भावार्थ को जानना बहुत जरूरी रहता है, ताकि हम उसके अर्थ तक पहुंच पाए और उसका जो कंसेप्ट है उसको हेज it हम स्वीकार कर पाए। तो सबसे पहले देखते हैं वाजीकरण की निरुक्ति, यानी कि वाजीकरण का अर्थ क्या होता है, शब्दार्थ क्या होता है, भावार्थ क्या होता है। संस्कृत भाषा में एक आप जान लीजिएगा बहुत अच्छा कंसेप्ट है, एक शब्द के अनेक अर्थ होते हैं और एक अर्थ के लिए अनेक शब्द प्रयुक्त होते हैं। आप जानिए एक शब्द है और अनेक अर्थ है, मतलब एक एक शब्द हो गया और उसके अनेक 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 अर्थ हो गए, ऐसा भी होता है। और अनेक अनेक अर्थों को दिखाने के लिए, मतलब एक शब्द, एक शब्द है अनेक अर्थ है, एक शब्द के अनेक अर्थ है, तो वो शब्द अनेक अर्थ के लिए प्रयुक्त होता है। जैसे हरि शब्द है, बराबर है, उसका बंदर भी अर्थ होता है, हरि मतलब सांप भी अर्थ होता है, भगवान भी अर्थ होता है, हरि शब्द के अनेक अर्थ होते हैं, तो ये भी एक होता है। और जो अनेक अर्थों के लिए एक शब्द भी कभी-कभी प्रयुक्त होता है या एक अर्थ के लिए अनेक शब्द भी प्रयुक्त होते हैं। ऐसा बहुत बार संस्कृत में होता है। यहाँ पर भी ऐसा होता हुआ है वाजीकरण में। ayurveda में वाजीकरण का हम अर्थ देखते हैं। सर्वप्रथम सर्वप्रथम वाजी यानी कि वाज शब्द को प्रत्यय लगाकर बनता है वाजी, यानी कि ई लगाकर बनता है वाजी, ऐसा बनता है, बराबर है। अब ये मतलब मतवर्थीय इन जो है वो मतलब इसकी बात हम व्याकरण में करेंगे, लेकिन ये जो वाजी बना वो वाजवान यानी कि वाज युक्त ऐसा अर्थ उसका होता है, जैसे धनी, बराबर है, इस तरह से जैसे वाजी। तो अब इसका हम देखते हैं कि वाज वाला मतलब धनी तो धन वाला, बराबर है, ज्ञानी तो ज्ञान वाला। उस तरह से यहाँ हम अर्थ देखेंगे कि वाजी यानी वाज यानी एक अर्थ होता होता है गति, वाज यानी गति, तो वाजी अर्थात क्या हुआ, गति वाला। क्या अर्थ हुआ, गति वाला। आप याद रखिएगा, वाजी अर्थात गति वाला, धनी अर्थात धन वाला, ज्ञानी अर्थात ज्ञान वाला, वाजी अर्थात वाज वाला। वाज अर्थात क्या, वाज अर्थात गति वाला। अब ये एक अर्थ हो गया गति वाला, बराबर। तो गति वाला एक अर्थ किया हमने। इसके लिए संस्कृत में वाजी घोड़े को कहते हैं, क्योंकि संस्कृत में गति वाला जो होता है ना, गति का जो प्रतीक है वो घोड़ा है, और बल का जो प्रतीक है वो हाथी है। आपको पता होगा योग सूत्र में बताया गया है बलेशु हस्ती बलादिनी, यानी कि बलों में कोई एक सिंबल है, बल को दिखाने का जो एक आयाम है वो हाथी है। जैसे हम तोल माप कैसे करते हैं तो उसके किलो में होता है। जैसे आपको चीनी लेनी है तो उसका उसको आप कहेंगे एक किलो, दो किलो, तीन किलो, लेकिन आपको दूध लेना है तो आप लेंगे एक लीटर, दो लीटर, तीन लीटर, बराबर है। तो एक होता है उसका एक आयाम कि वो इसका नाप निर्धारित करता है। तो उसी तरह से शक्ति की बात होती है तब हम किसका प्रयुक्त करते हैं, प्रयोग करते हैं संस्कृत में हाथी का, हस्ती का, बराबर है। तो इसके लिए योग सूत्र में बताया गया बलेशु हस्ती बलादिनी। बल की जब बात आए तब हाथी के रूप में बल नापा जाता है। इसके लिए महाभारत में वर्णन है कि भीम में कितना बल था, नव नाग सहस्र, यानी कि नव सहस्र नाग, नव नौ हजार हाथी जैसा बल एक भीम में था। अब इतना नहीं कहा कि कितने घोड़े जैसा बल था, लेकिन कोई गति का की बात आए तब किसकी बात आती है, घोड़े की बात आती है। वो प्राचीन समय की बात है और बहुत ही सूक्ष्म बात है और बहुत ही तर्कगम्य बात है। लेकिन आजकल जो बल नापा जाता है वो घोड़ों से मापा जाता है। आप देखिए, पहले हाथी से नापा जाता था, हाथी बल का प्रतीक था, घोड़ा गति का प्रतीक था।
आज घोड़ा है वो पावर का प्रतीक है, शक्ति का प्रतीक है। इसके लिए हम कहते हैं कितने हॉर्स पावर की मोटर है। तो आज जो पावर है वो किसमें नापा जाता है? हॉर्स में, बराबर है। तो ये हॉर्स पावर की हम मोटर कहते हैं इस तरह से। तो लेकिन संस्कृत और ayurveda की दृष्टि से घोड़ा है वो गति का प्रतीक है, इसके लिए वाजी यानी होता है घोड़ा, बराबर। वाज यानी गति, गति वाला जो कोई प्राणी है गति का प्रतीक है। ऐसे तो सभी प्राणी है, लेकिन वाजी यानी घोड़ा, बराबर है। तो यहाँ पर एक अर्थ हुआ वाजी गति वाला, बराबर है। अब चप्पल उस तरह से, तो अवाजी मतलब जो वास्तव में तो घोड़ा है नहीं, गति वाला है नहीं, ऐसे पुरुष को वाजी क्रियते, गति वाला और चपल कर देता है, अर्थात घोड़े जैसी चपलता, घोड़े जैसी क्रिया आ जाती है जिस वस्तु से, जिस क्रियाओं से, जो कंसेप्ट से, वो कंसेप्ट का नाम है वाजीकरणम। ये पहला अर्थ हो गया। आपने देख लिया कैसे सूक्ष्मता से यहाँ पर निरुक्ति हमने बताई आपको। तो यहाँ पर हुआ वाजीवात्यर्थ वेगवान, बराबर है। तो वेगवान यहाँ पर अर्थ लिया, गति वाला अर्थ लिया, तो ये पहली निरुक्ति आपकी बैठ गई, बराबर है। अब दूसरा हम अर्थ लेते हैं, वाज यानी होता है शुक्र। तो अब क्या हुआ, वाज का ये दूसरा अर्थ लिया हमने शुक्र। तो शुक्र है वो जिसमें है वो होता है वाजी, बराबर है। शुक्र वाला, पहले गति वाला, बाद में शुक्र वाला, बराबर शुक्र। तो जो शुक्र वाला व्यक्ति है और शुक्र धातु वाला जो व्यक्ति, ऐसे तो सब व्यक्ति शुक्र धातु वाले हैं, लेकिन जो जिसमें उत्तम शुक्र होती है उसको कहते हैं शुक्र वाला, और जिसमें शुक्र कम होता है उसको कहते हैं अशुक्र। जैसे आप बताइए धनी हम किसको कहते हैं? धनवान। ऐसे तो सबके पास धन है तो सब धनिक है, लेकिन हम कहते हैं कि ये तो धनिक है, तो हम भी धनिक है भाई, हमारे पास भी सौ रुपया जेब में है, दो सौ रुपया जेब में है, धनवान तो हम भी है, लेकिन हम किसको कहते हैं कि फला सेठ धनवान है? क्यों? क्योंकि उसके पास बहुत ज्यादा धन है। हम धनवान नहीं है क्योंकि हमारे पास धन तो है लेकिन उतना धन नहीं है। तो यहाँ तो शुक्र तो एक धातु है, और शुक्र धातु की बात हम कभी करेंगे पूरे शरीर में व्याप्त है, तो सभी शुक्रवान होते हैं। लेकिन यहाँ पर बताया कि जैसे धनवान किसको कहते हैं, बहुत धन है इसके पास, इसके लिए शुक्र जिसमें बहुत ज्यादा है वो शुक्रवान है। लेकिन जिसमें शुक्र नहीं है, शुक्र है उसको वाजी कहते हैं, और जिसमें शुक्र नहीं है उसको अवाजी कहते हैं। जो शुक्र बिना वाले के व्यक्ति में जिसमें कम शुक्र है, बराबर है, वो वो व्यक्ति में वाजी क्रियते, यानी कि उसमें शुक्र बढ़ाने की जो प्रोसेस करती है, जो क्रिया, जो कंसेप्ट, उसको कहते वाजीकरणम। ये दूसरी, एक तो गति को लेकर हमने किया, चपलता गति प्रदान करता है, दूसरे शुक्र की वृद्धि करता है, शुक्र प्रदान करता है, तो ये होता है वाजीकरणम। ये कंसेप्ट का नाम बताए वाजीकरणम। अब तीसरा जो वाजी का अर्थ है, वाज यानी होता है मैथुन शक्ति।
बराबर है। तो ये मैथुन शक्ति जो होती है वो जिसमें होती है वो होता है वाजी, बराबर है। ये तीसरा अर्थ, बराबर है। अब यहाँ अवाजी यानी मैथुन शक्ति कम होती है जिसपे काम शक्ति, वो काम शक्ति एक अलग है पूरा कंसेप्ट। वो कभी-कभी क्या देखने को मिलता है, व्यक्ति में शारीरिक शक्ति बहुत ही होती है, अच्छी होती है, लेकिन उसमें काम शक्ति नहीं होती है। वो कोई कोई व्यक्ति में शारीरिक शक्ति कम होती है लेकिन काम शक्ति होती है, मतलब। तो ये दोनों शक्ति अलग-अलग है। यहाँ पर वाज शब्द से मैथुन शक्ति लिया है और वाजी यानी मैथुन शक्ति वाला व्यक्ति। अब मैथुन शक्ति वाला व्यक्ति वाजी, अवाजी यानी मैथुन शक्ति उसकी योग्य नहीं है, बराबर नहीं है, ऐसे व्यक्ति को अवाजी कहते हैं। अब ऐसे व्यक्ति को वाजी क्रियते यानी कि मैथुन शक्ति से संपन्न कर देना, वो होता है वाजीकरणम। अवाजी वाजी क्रियते अनेन इति वाजीकरणम, बराबर है। ये समझ गए तीनों अर्थ। सबसे प्रथम वाज का अर्थ गति, गति वाला, दूसरा अर्थ शुक्र, शुक्र वाला, तीसरा अर्थ मैथुन शक्ति, मैथुन शक्ति वाला। ये तीनों अर्थ हमने देख लिए और वो कंसेप्ट के इसके लिए आपको पता चल गया कि वाजीकरण क्या करता है, गति प्रदान करना, शुक्र वृद्धि या शुक्र प्रदान करना, और तीसरा होता है मैथुन शक्ति प्रदान करना। ये तीनों जो होता है वो होता है, तीनों जो प्रयोजन है वो वाजीकरण तंत्र के है। तो हमने देख लिया यहाँ पर, यहाँ पर ये वाजी नाम प्रकाशत्वात् मैथुन संगीतम, ये जो हमने देखा वो यहाँ पर निरुक्ति से हमने मैथुन यानी कि ये शक्ति है जो मैथुन शक्ति, उसका अर्थ ले लिया, बराबर है। अब हम आगे देखते हैं वाजीकरण की परिभाषा, बराबर। अभी हमने देख लिया पूरा, लेकिन अब शास्त्रों के हिसाब से हम देखते हैं कि वो क्या बताते हैं। ये तो हमने निरुक्ति देख ली पूरी की पूरी, अब हम देखते हैं कि शास्त्रों के हिसाब से यहाँ पर हम आ, क्या वर्णन किया है ताकि आपको समझ में आ जाए। पहले आप सीधा पढ़ेंगे तो समझ में नहीं आएगा, लेकिन आपके पास ये बेस क्लियर होगा वाजीकरण का तो ये आपको आसानी से पता चल गया। देखिए, वाजी वाती बलो येन या त्यपति प्रतोंगना भवत्यति प्रिय स्त्रीणाम येन येनोपचीयते तद्वाजीकरणम तद्धि देहस्य ऊर्जस्करम परम, बराबर है। अष्टांग हृदय के उस हृदय में लिखा है। अब उसमें क्या क्या है, वाजीवातो अत वाजीवाती बलो येन यात्य प्रतिहतो अंगना, यानी कि जो स्त्रियों में जो अप्रतिहत नहीं होता है, भवती अति प्रिय स्त्रीणाम अति प्रिय स्त्रियों में होता है, वो मैथुन शक्ति को लेकर बात हो रही है। येन येन उपचीयते तद्वाजीकरणम तद्धि देहस्य ऊर्जस्करम परम, देह में ऊर्जा को बढ़ाते है, शुक्र को बढ़ाता है। ये लगभग लगभग ये श्लोक के आसपास में ये तीन बातें ही आएगी, या तो गति आएगी, चपलता वगैरह आएगी, दूसरी बात शुक्र की बात आएगी, तीस, तीसरी बात मैथुन शक्ति की आएगी। देखिए तीनों है। अब ये येन नारी सुसामर्थ्यम वाजीवल्लभते नरः, ये मैथुन शक्ति की बात आई। व्रजेच्चप्यधिकम येन वाजीकरणमेव तद, यहाँ पर मैथुन शक्ति को लेकर ये बात बताई गई। इसको कहा येन नारीषु सामर्थ्यम, मैथुन शक्ति। वाजीवत यानी आई घोड़े जैसा, बराबर है। यहाँ पर गति लेकर घोड़े की बात बताई गई, बराबर है। अब तीसरा हम देख रहे हैं सेवमानो यदि औचित्यात् वाजीवात्यर्थ वेगवान। देखिए यहाँ पर भी वेगवान का अर्थ लिया। नारी स्तर्पयते तेन वाजीकरणम उच्यते। नारी स्तर्पयते यानी फिर मैथुन शक्ति की बात आई, बराबर है। तो ये सभी शास्त्रों और आयुर्वेद के ग्रंथों में बढ़ेंगे, आपको ये तीन तीन बात याद रखनी है। गति याद रखना है वाजीकरण का, एक रखना है शुक्र और एक रखना है आपको मैथुन शक्ति, बराबर है। ये तीनों के आसपास पूरा का पूरा वाजीकरण तंत्र आ जाएगा आपको, बराबर है। अब देखते हैं वाजीकरण का प्रयोजन क्या है। अब अष्टांग हृदयम में बताया गया है अपत्य संतानकरम यत्य यत्र सद्य संप्रहर्षण, बराबर है। अब उसको देखते हैं कि भाई आयुर्वेद का प्रयोजन क्या है। तो आपको पता है आयुर्वेद का दो प्रयोजन है मुख्य, पिछले वीडियो में हमने देख लिया था, स्वस्थ स्वास्थ्य रक्षणम विकारस्य उपशमनम। उसी तरह से वाजीकरण का भी एक तो प्रहर्षण वगैरह है मैथुन शक्ति से, लेकिन दूसरा हमारे यहाँ एक उत्तम फल माना गया है संतति का। तो उत्तम संतति के लिए, बराबर है, अपत्य संतानकरम यत्र सद्य संप्रहर्षण, बराबर है। सबसे पहले क्या बताया, उत्तम संतति के लिए। तो हमारे यहाँ जो काम का एक रूप आया उसको एक पुरुषार्थ माना गया, क्योंकि वो एक प्रजा को उत्पन्न करता है। और शुक्र का हमने स्वभाव बताया था, वो यदि नीचे की तरफ जाए तो वो प्रजा को उत्पन्न करता है, और ऊपर की तरफ ऊर्ध्वरेता बन जाए तो वो प्रज्ञा को उत्पन्न करता है। आप याद रखिए, शुक्र का स्वभाव ऊपर चला गया प्रज्ञा को उत्पन्न करेगा, नीचे चला गया प्रजा को उत्पन्न करेगा, बराबर है। अब ऊपर उसकी एक प्रोसेस, जैसे पानी है वो नीचे गया तो पानी का स्वरूप रहेगा तो फसल उगाएगा, बराबर है, फसल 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 उगा देगा वो, हरियाली छा जाएगी, उसमें मॉइस्चर वगैरह आ जाएगा जमीन में, पूरी की पूरी हरियाली छा जाएगी उसमें, बराबर है, वो तृप्ति देगा। नीचे गया तृप्ति देगा, प्यासे ने पानी पिया तृप्ति हुई, पानी नीचे बहा तृप्ति देगा, वो तृप्ति वृक्ष को दे सकता है, जमीन को दे सकता है, व्यक्ति को दे सकता है। ऊपर गया शक्ति देगा। देखिए पानी की दो गति आप देख लीजिए, पानी है बराबर है, वो नीचे की तरफ बहा तो क्या हुआ, व्यक्ति ने पिया, वृक्ष वनराजी ने पिया, सबने पिया, जमीन ने पिया, तो क्या हुई, तृप्ति हुई, बराबर है। और वही पानी जब बाष्प बन गया, बाष्प बन गया, बाष्प बन गया, बराबर है, बाष्प बन गया तो इंजन चलाने लगा। रेलगाड़ी को आप देखते हैं, छुक छुक छुक, बाष्प बन गई, बराबर है, बाष्प बन गई तो वो क्या हुआ, शक्ति के रूपांतरण हो गया। नीचे गया तृप्ति घटित हुई, ऊपर गया शक्ति घटित हुई। यहीं पर पानी के स्थान पर आप यदि शुक्र को रखते हैं, गृहस्थ शुक्र का क्या उपयोग करता है? नीचे की तरफ जाता है, तृप्ति हुई। देखिए यहां पर शुक्र नीचे की तरफ गया, काम क्रीड़ा से तृप्ति हुई, ऊपर की तरफ गया, शक्ति में रूपांतरित हो गया। पानी नीचे गया तृप्ति हुई, ऊपर गया शक्ति हुई। शुक्र नीचे गया तृप्ति घटित की, आनंद घटित किया, ऊपर गया शक्ति में रूपांतरण हो गया, जिसको हम कहते हैं प्रज्ञा, बराबर। इसके लिए ayurveda का सूत्र है ब्रह्मचर्यम आयुष्याणाम। लेकिन हम जो सो कॉल्ड ब्रह्मचर्य कहते हैं उस ब्रह्मचर्य की यहाँ पर बात नहीं है। ayurveda की विभिन्न औषधियों से, विभिन्न जीवन शैली से, सदवृत्त के पालन से जो शुक्र का रूपांतरण ओज में होता रहता है और वो एक प्रज्ञा घटित होती है, वो प्रज्ञा का, प्रज्ञा ही ब्रह्मचर्य का फल है। इसी के लिए ब्रह्मचर्यम आयुष्याणाम, आयुष्यवर्धक, आयुष्य रक्षक जितने भाव है वो सब में ब्रह्मचर्य प्रमुख है। तो ये हमने यहाँ थोड़ी बातें ब्रह्मचर्य की और शुक्र की बात देख ली। अब हम देखते हैं यहाँ पर अपत्य संतान कर्म, नीचे गया तो प्रजा उत्पन्न करेगा कैसी? संतान कर्म। यहाँ पर देखिए संतान कर्म देखा, क्योंकि संतनोति तनु विस्तारे धातु है, उसमें से जो एक ध्येय को विस्तार करता है उसी को संतान कहते हैं। हमारे यहाँ संतान की प्रशंसा है, बराबर है। प्रकृष्टेन, इसके लिए उसको क्या कहा जाय, प्रकृष्टेन जायते इति प्रजा। जैसे प्रजा है वो मनुष्य की ही योनि में उत्पन्न हुए जो लोग हैं उसी को प्रजा कहते हैं। पशु वगैरह होते उसको प्रजा नहीं कहते, क्योंकि वो प्रकृष्टेन जायते ऐसा नहीं होता है, वो कोई विशिष्ट उद्देश्य से उसका जन्म नहीं होता है, इसके लिए उसको प्रजा नहीं कहते। प्रजा का क्या शब्दार्थ है संस्कृत में? प्रकृष्टेन जायते इति प्रजा, अर्थात प्रकृष्ट रूप से जो उत्पन्न होती है उसी को प्रजा कहते हैं। लेकिन आज तो प्रजा है नहीं, आज पूरी वेजा हो गई है, तो वो प्रकृष्टेन जायते वाली बात नहीं आई। तो इसलिए यहाँ पर संतान यानी कि तनु विस्तारे धातु से जो शब्द बनता है संतान, तो वो संतान एक फल होता है वाजीकरण का। आप देखिए उत्तम संतति को प्राप्त करना, इसके लिए सुश्रुत संहिता में बताया गया है कि जो पूरी विधि से उन्होंने सबसे पहले विधि बताई, ध्रुवम चतुर्णाम सानिध्यात गर्भस्यात विधि पूर्वकम, बराबर है। ध्रुवम चतुर्णाम सानिध्यात ध्रुवम स्यात विधि पूर्वकम और गर्भस्यात विधि पूर्वकम, तो वो गर्भ जैसे विधि पूर्वक होता है तब उसका फल क्या होता है? तो सुश्रुत मुनि ने बताया है एवं जाता रूपवंतो महासत्वाश्चिरायुषा भवन्ति ऋणस्य मोक्ताराः सत्पुत्रा पुत्रिणे हिताः।
सुश्रुत संहिता पढ़िएगा, गर्भ संस्कार का, गर्भ विज्ञान का और वाजीकरण के उत्तम फल का जो कोई एक श्लोक है तो वो है एवं जाता रूपवंतो महासत्वाश्चिरायुषः। ऐसी प्रजा जो उत्पन्न होगी उसको यहाँ संतान शब्द से बताया है। कैसी प्रजा उत्पन्न होगी? एवं जाता रूपवंतो, रूपवान, महासत्व वाली, चिरायुष दीर्घायुष्य वाली, बराबर है, ऋण को से मुक्त होने वाली, बराबर है, और हित कार्य, हितकारक कार्यों में तत्पर रहने वाली। एवं जाता रूपवंतो महासत्वाश्चिरायुषः भवन्ति ऋणस्य मोक्तारः सत्पुत्रा पुत्रिणे हिताः। तो ये संतान जो प्राप्त करना, उत्तम प्रजा प्राप्त कराना, ये वाजीकरण का सर्वप्रथम प्रयोजन है, बराबर। दूसरा प्रयोजन और गौण प्रयोजन है सद्य संप्रहर्षणम, एक काम से आनंद की प्राप्ति आना, क्योंकि वो भी तृप्ति एक है, वो भी घटित होनी चाहिए। तो ayurveda का ये गौण प्रयोजन बताया। एक मुख्य प्रयोजन संतान की प्राप्ति, दूसरा काम भोग जो करते हैं उससे तृप्ति का होना। नहीं तो क्या होता है, व्यक्ति तृप्त नहीं होता है तो उससे तृप्ति नहीं घटित होने के कारण इधर उधर भटकता रहता है और खास करके वो ऐसे ऐसे द्रव्यों का सेवन कर लेता है जहां उसकी भ्रांति है कि ऐसे मुझे तृप्ति मिल जाएगी, और इसके कारण वो बहुत उसकी हानि होती है। कहीं ना कहीं वो कुछ ना कुछ तेल वटी ये कुछ भी कुछ दवाइयाँ पकड़ लेता है जिसको कुछ पता ही नहीं है। और आज को आपको आश्चर्य लगेगा, दवाइयों में भी जो सबसे ज़्यादा दवाइयाँ बेची जाती है, सबसे महंगे दामों में बेची जाती है और सबसे घटिया क्वालिटी की और एक प्रकार के विभिन्न केमिकल मिलाकर ayurveda के नाम से बेची जाती है, वो सेक्स प्रोडक्ट बेची जाती है। क्योंकि व्यक्ति को पता है कि कोई भी प्रोडक्ट तो बेचेगा जो कंपनी वाले हैं वो वो व्यक्ति की वीक पॉइंट जानते हैं कि ये व्यक्ति को क्या देंगे तो एक प्रतिष्ठा का सवाल आ जाता है जब उसके पास मैथुन शक्ति नहीं होती है, और उसी वीक पॉइंट का फायदा उठाकर ayurveda के नाम से शिलाजीत और अश्वगंधा का चित्र लगा करके अंदर स्टीरोइड्स वगैरह डाल करके उसको दिया जाता है। थोड़ी देर तो अच्छा लगता है, लेकिन जब आ, उसके कारण उसको अंदर की हानि होती है, शुक्र का जो क्षय होता है, अधिक मात्रा में शुक्र का क्षय होता है, ओज का नाश होता है और उसके परिणाम अंतर्गत अंत में अनेक महाभयंकर रोग हो जाते हैं उसको। इसके लिए ayurveda कहता है मरणम बिंदु पाते न जीवनम बिंदु धारणा। बिंदु का प्रयोग भी करना है तो भी ऐसी व्यवस्था करनी है कि चाहे वो उत्पन्न होता रहे। तो ये पहले दो प्रयोजन बताए। आगे हम देखते हैं एते वाजी करा योगाः प्रीत्यपत्य बल प्रदाह। देखिए प्रीति अपत्य बल प्रदाह, बराबर है। सेव्या विशुद्ध उपचिते देहे कालादि अपेक्षया।
बराबर है। ये जो वाजीकरण के सारे योग बताए हैं, कौन से कौन से योग बताए वो हम देखेंगे, लेकिन वो क्या है, प्रीति देते हैं और अपत्य बल प्रदाह, अपत्य भी देते हैं और अपने को बल देते हैं। सेव्या विशुद्ध उपचित देहे है, मतलब वो सेवन करने चाहिए किसको, उपचित मतलब विशुद्ध उपचित देह करके, यानी कि शोधन वगैरह करने के बाद, पंचकर्म वगैरह करने के बाद इसको लेना चाहिए। कालादि अपेक्षया योग्य काल पे लेना चाहिए। फिर संतान मूलम येनेह प्रेत्य चानंत्यमश्नुते, बराबर है। इसके लिए बताया है कि संतान मूलम येनेह प्रेत्य, मरने के बाद चा अनंत्यमश्नुते यश श्रियम बलम पुष्टि वाजीकरणमेव तत्, बराबर है। तो यशः श्रियम बलम पुष्टिम, बराबर है, ये सब प्राप्त होता है किससे, जिससे होता है उसको क्या कहते हैं, वाजीकरण कहते हैं। ये वाजीकरण की व्याख्या चरक चिकित्सा स्थान में बताई गई है। तो ये वाजीकरण एक पूरा कंसेप्ट है, उससे ये सब प्राप्त होता है। अब कैसे प्राप्त होता है वो हम देखते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि कैसे प्राप्त होता है। तो देखिए, वाजीकरण मतलब एक कंसेप्ट हमने देखा, उसमें आहार भी है, उसमें औषध भी है, उसमें भाव भी है, बहुत सारे कंसेप्ट है जो हम लेते हैं, जिसको हम ग्रहण करते हैं। तो यहाँ पर वाजीकरण के लाभ कौन से कौन से हैं, जैसे वाजीकरण का कोई आहार लिया आपने, औषधि ली, तो अंत में क्या होता है उसका, तो अंत में होता है तुष्टि पुष्टिर अपत्यम च गुणवत तत्र संश्रितम। गुणवत क्या क्या होता है, तुष्टि पुष्टिर अपत्यम, अपत्य यानी संतति, बराबर है। गुणवत तत्र संश्रितम, गुणवान जो संतति आती है वो अपत्य संतानकरम, बराबर है, तत्सद्य संप्रहर्षणम, बराबर है, हर्ष की प्राप्ति होती है। तदवाजीकरणम तद देहस्य ऊर्जस्करम परम, देह की जो क्षीणता होती है उसको पूरी करता है, इसके लिए उसको ऊर्जस्कर कहा जाता है। अब क्या होता है देखिए, कोई व्यक्ति गृहस्थ है, वो गृहस्थाश्रम में है, इसके लिए उस वो कामोपभोग करता है, कामोपभोग करता है तब उसकी शक्ति क्षीण होती है, उसको ये पता नहीं होता है कि एक जो कामोपभोग करता है तब उसकी शक्ति क्षीण होती है। ayurveda में ऐसा माना गया है और ये प्रॉपर साइंस है कि जो वीर्य बनने की एक प्रक्रिया है, वो प्रक्रिया में वीर्य का जब क्षरण होता है तो उसको बनने के लिए पुनः शक्ति की ज़रूरत पड़ती है और देह खाली हो जाता है। इसके लिए आप देखिएगा, जो कामोपभोग करते हैं तब एक प्रकार का सबसे थोड़ी देर के लिए, सेकेंड्स के लिए उसको एक पछतावा होता है। इसके लिए हमारे यहाँ बताया गया है कि जो ऐसी मति कहाँ पर श्मशानांते मैथुनांते चयामति, तद ऐसी मति जो जीवन भर रहे कौन मुच्येत बंधनात्, ऐसा बताया गया है। क्या क्या बताया है, श्मशानांते अर्थात श्मशान में जाकर जो क्षणिक इसको वैराग्य आ जाता है, उसी प्रकार का वैराग्य शुक्र क्षरण के बाद यानी कि कामोपभोग के बाद आता है, वो क्षणिक होता है। इसके लिए इसमें बताया मैथुनांते च यावती ही, बराबर है। तो यहाँ पर क्या होता है, शुक्र का क्षरण होता है। क्षरण होने से एक अशक्ति होती है, खालीपन आ जाता है। और ये यदि बार बार आया तो जो कोष होते हैं वो क्षरित होते जाते हैं। अब उसको पूर्ण करने की जरूरत होती है। तो आयुर्वेद में क्या बताया है, जैसे रक्तवर्धक होता है कोई वस्तु जिससे रक्त बढ़ता है, हमारा हीमोग्लोबिन बढ़ता है, किसी से हड्डियां बढ़ती है, जैसे चूना ले लिया, सुधा कल्प लिया, तो उससे हमारी अस्थि धातु बढ़ती है। उसी तरह से शुक्र धातु बढ़ाने वाले भी आहार है। तो शुक्र धातु बढ़ाने वाले जो आहार है, कोष की पूर्ति करने वाले आहार है, वो यदि आपने नहीं लिए और शुक्र का क्षरण होता गया तो सेम ऐसा होता है, आप पैसे खर्च करते गए लेकिन आपने, आपके पास कोई इनकम नहीं आई। आपको प्रेम तो आया, आपके पास और सब कुछ आया, आपके सगे वाले बढ़े, आपके व्यवहार बढ़े, लेकिन आपके पास पैसे नहीं आए, आपकी हालत क्या होगी? तो आपको पता है कि जो पैसे से काम होगा वो दूसरे से नहीं होगा। तो आपके पास बैलेंस कम हो गई, तो आपके पास बैलेंस कम हो गई तो क्या होगा, आप गरीब हो गए। उसी तरह से शुक्र का क्षरण हो रहा है, लेकिन हम जो आहार ले रहे हैं, औषधि ले रहे हैं, कुछ भी ले रहे हैं, वो तो शुक्रवर्धक नहीं है। तब क्या होगा, शुक्र खाली होगा। शुक्र खाली होगा तो क्या होगा, अनेक प्रकार के रोग होंगे। इसके लिए यहाँ पर बताया है कि भाई आप जब शुक्र का क्षरण कर रहे हो गृहस्थाश्रम में, तब क्या करो, तब कुछ ना कुछ आहार लो, कुछ ना कुछ औषधियाँ लो और को कुछ ना कुछ आप नियम का पालन करो, बराबर है। तो क्या होगा, तो ये सब लाभ होगा। क्या क्या लाभ होगा, ये सारे लाभ गिना है यहाँ पर, बराबर है। और ये भी यहाँ पर भी लाभ गिना है कि आप इहलोक का भी सुख चाहते हो तो भी ये लो। आयुर्वेद देखिए अल्टीमेट इसको इहलोक का सुख दिखाना नहीं है, लेकिन वाजीकरण को बताकर वो इहलोक का सुख इसलिए दिखा रहे हैं कि उस बहाने भी लोग ये करे। उसको तो क्या कराना है, उसके पास बहुत ही बड़ा काम कराना है, मतलब उसके पास उसको धर्म का साधन कराना है, लेकिन ये कहने पर भी वो नहीं करता है। तो आयुर्वेद उसको क्या दिखाता है, आयुर्वेद उसको दिखाता है सद्य संप्रहर्षणम, मतलब आपको तृप्ति चाहिए ना, आपको कोई सेक्स टॉनिक चाहिए तो उसके बहाने भी ये ले। जैसे कोई बच्चा पढ़ने नहीं आता है और व्यक्ति उसको कहता है तू पढ़ने आएगा तो मैं तुझे चॉकलेट दूंगा, तुझे बिस्किट दूंगा, तो क्या हुआ, चॉकलेट और बिस्किट देने के लिए पढ़ना नहीं है, लेकिन वो, वो लोग आए इसके लिए ये सब रखा है इसमें। यहाँ पर भी देखिए, सर सेव्या सर्वेंद्रिय सुखा धर्मकल्प द्रुमांकुरा विषयातिशया पंचशरा को कुसुम धन्वन। यहाँ पर भी यही बताया कि वाजीकरण से भाई विषय सुख की प्राप्ति होगी आपको, तो आप ये वाजीकरण का सेवन करो। लेकिन उसका अंतिम फल तो ये बताया है कि यहाँ पर अपत्य संतान करो, उत्तम संतति और शक्ति का क्षरण का रुकना, ये मुख्य है, बराबर है। फिर यहाँ पर भी बताया तदा यत्तो ही धर्मार्थो ही प्रीतिश्च यश एव च।
पुत्रस्य आयतनम ह्येतद् गुणाश्चैते सुताश्रयाः। यहाँ पर देखिए उत्तम संतति की ही बात बताई। उत्तम संतति यदि प्राप्त हुई तो धर्मार्थ सिद्ध होते हैं, प्रीति यश सिद्ध होता है। पुत्रस्य आयतनम एतद् गुणाश्चैते सुताश्रयाः, ये सब संतति उत्तम संतति से होता है, इसके लिए उत्तम संतति प्राप्त करनी चाहिए, इसके लिए वाजीकरण है। लेकिन उत्तम संतति का महत्व सब नहीं जानते हैं। और मैं बताऊं, गुजरात में तो मुझे बहुत ही ये देखकर दुख लगता है, वर्षों से हम गर्भ संस्कार का कार्यक्रम फ्री चलाते हैं, तीन संस्कार करते हैं फ्री ऑफ, पुत्रेष्टि याग करते हैं, थोड़ा बहुत खर्चा होता है वो लेकर ही, कोई स्वार्थ नहीं होता है हमारा पर। लेकिन उसमें सौ की संख्या करना हमारे नाक में दम आ जाता है, सौ दो सौ की संख्या करना हमारे नाक में दम आ जाता है। इतने फोन करो ये सब, तो भी वो पूछते हैं कि इससे क्या हो जाएगा। और कोई एक पिक्चर का हीरो या हीरोइन आती यहाँ पर राजकोट में, लोग उसको बीएमडब्ल्यू से लेकर सारी महंगी महंगी कारें दे लेकर उसको देखने के लिए जाते हैं। एक क्रिकेट का मैच होता है, हज़ारों का पेवेलियन भर जाता है और टिकट ब्लैक में बेचनी पड़ती है। हमारी पूरी वाइट की टिकट, डबल वाइट की टिकट भी कोई लेने को तैयार नहीं है एक हज़ार की पुत्रेष्टि याग के लिए या कोई भी वस्तु के लिए। लेकिन वहाँ पर बिल्कुल फालतू होता है, जो एक विदेशी कंपनी का एजेंट है क्रिकेटर, वो फिक्सिंग कर देता है, किसी की बोतल बेच देता है, युवा पीढ़ी को बर्बाद कर देता है हाथ में सिगारेट लेकर, उसको देखने के लिए हजारों की तादाद में लोग जाते हैं। तो ayurveda के ऋषि मुनियों को ये पता था कि भाई संतति की बात तो वो जानेगा नहीं, इसके लिए तो आज ऐसी संतति हुई। आप देखिए इतनी कॉलेजेस, इतने शिक्षण संस्थान, और आप आज की संतति देखिए, इतना होने के बावजूद आज क्राइम का लेवल देखिए, आज चोरी देखिए, आज बेईमानी देखिए, ये सभी भारत में आज देखिए। क्यों? क्योंकि हमने सबका महत्व जाना, पहचाना, टेक्नोलॉजी का उपयोग किया, सब कुछ जाना, लेकिन हमने एक में गवा दिया, एक का महत्व हमने जाना नहीं, वो है संतति का। उत्तम संतति का क्या महत्व है वो हम कभी भी जाना ही नहीं। तो इसके लिए वाजीकरण का जो फल है, वाजीकरण से जो उत्तम प्राप्ति करानी है ऋषि मुनियों को, वो तो क्या करानी है, उत्तम संतति की प्राप्ति करानी है। लेकिन सामान्य व्यक्ति के मन में ये उतरता ही नहीं है कि उत्तम संतति से क्या लाभ होता है। इसके लिए वो एक वो बताते हैं भाई कि ये ये नाश्ता ले लो, बिस्कुट ले लो, और ये सब बिस्कुट है कि ये सभी बिस्कुट दिए हैं कि सद्य संप्रहर्षणम, तुष्टि पुष्टि, ये सभी क्या है, ये ये है बिस्कुट। मतलब वो व्यक्ति को ऐसा लगता है कि अच्छा तब तो ये ये करना चाहिए, क्योंकि वो उसमें मुझे मदद करेगा, उसमें मतलब सेक्स के टॉनिक के जैसा होगा तो मैं उसमें एनर्जी बढ़ जाएगी। तो ये सभी के लिए वो यदि करता है ये उसका उपयोग तो भी ठीक है, लेकिन उसको अंतिम फल उसका है उत्तम प्रजा का निर्माण करना। और ये ऐसा होता है उत्तम प्रजा का निर्माण कि एक प्रजा एक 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 कोई एक उत्तम संतति एक को जन्म नहीं देता है, वो एक साइकिल को जन्म देता है, वो एक प्रोसेस चलाता है। जैसे एक राजा को शौक था शतरंज खेलने का, तो उसने दावा किया था कि भाई ये जो शतरंज में मुझे हराएगा मैं उसको मेरे मेरे जो नौ बेटे हैं और दसवां बेटे की तरह मैं उसको दसवां भाग का राज्य दे दूंगा। तो इतना अच्छा शतरंज का खिलाड़ी और दसवां भाग का राज्य अर्थात कितना बड़ा होता है, तो नौ बेटे हैं उसको जो जो दूंगा, दसवां भाग जिस जो मेरे साथ खेलेगा उसको भी मैं जीता, मेरे साथ जीत जाएगा उसको भी मैं दूंगा। तो एक शतरंज का बहुत बड़ा खिलाड़ी था, वो बहुत होशियार भी था। तो उसने देखा कि नहीं राजा मुझे पूरा दसवां भाग का राज्य नहीं चाहिए इतना सारा, मुझे केवल आप क्या करो, अ, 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 जो थोड़ा जो गेहूं है या तो कोई फसल बताई जो गेहूं की जैसा धान्य था वो धान्य दो मुझे, केवल मुझे अ, बस एक टन धान्य चाहिए, मतलब एक मण धान्य चाहिए बीस किलो जितना, ठीक है। लेकिन क्या चाहिए कि एक जो जिस चीज में आप हार जाएंगे पूरे शतरंज में, तो एक खाने में एक मण, उससे दुगना दूसरे खाने में, उससे दूसरा तीसरे खाने में, दुगना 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 धान्य मुझे दे देना। तो राजा को लगा कि ओके होगा कुछ 500 की 500 टन या 100 टन धान्य होगा, चलो दे देंगे। ऐसा करके खेलने को बैठे, खेलने को बैठे तो राजा हार गया। राजा हार गया, फिर गिनती लगाई कि पहले खाने में एक मण, उससे दुगना दो मण, उससे चार, उससे आठ, उससे सोलह, उससे बत्तीस, उससे चौसठ, उससे एक सौ अट्ठाईस, पहुंचते पहुंचते हिसाब लाखों में चला गया। उसको लगा ये तो ये कीमत आधे पौने राज्य से भी ज्यादा हुई, राज्य पूरा दे देंगे तो ये पूरा चुकता होगा। देखिए उसने आधा से पौना राज्य ले लिया उससे, बराबर है। क्यों? क्योंकि ये उसको पता नहीं था ये साइकिल। उसी तरह से ये साइकिल जो है ना वो हमको पता कर, वो, वो हमको पता होनी चाहिए कि एक हम जब गलत संतति को जन्म देते हैं दुर्बल को, तब ये भी साइकिल चलती है, उससे दुर्बल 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 आती जाती है। और एक सात्विक को जन्म देते संतति को, तब ये एक साइकिल चलती है। तो इसके लिए जरूरी होता है वाजीकरण। ये वाजीकरण का मुख्य लाभ तो ये है उत्तम संतति को प्राप्त करना, लेकिन गौण लाभ ये बताया है कि भाई ये जो बाकी की बातें हैं वो गौण है। अब हम देखते हैं आगे कि वाजीकरण यदि कोई नहीं करता है, बराबर है, अर्थात वो यदि मैथुन गृहस्थाश्रम में तो है, मैथुनचर्या हमने पहले देखी थी, उसके हिसाब से वो मतलब वो मैथुनचर्या में तो रत है, लेकिन वो वाजीकरण जैसे औषध या आहार नहीं लेता है, घी दूध का त्याग करता है, वो नहीं लेता है, या ऐसी विशिष्ट औषधियों का सेवन नहीं करता है, तो क्या हानि होती है? तो यहाँ पर हानि गिनाई है कि इसमें हानि क्या होगी। तो आज हम युवाओं को देखते हैं, गृहस्थाश्रमी जो लोग हैं, गृहस्थ में रह रहे, उसको क्या क्या हम दिखाई दे रहा है हम देखते हैं, तो वो हानि सारी की सारी यहाँ देखने को मिलती है। शुक्र बहा दिया, लेकिन शुक्र उत्पन्न हो ऐसी औषधि या ऐसा आहार हमने नहीं किया, तो शुक्र का क्षय होगा, शुक्र कम हो जाएगा तो क्या होगा, ग्लानि होगी, एक जो उत्साह है वो नहीं रहेगा, फिर कंप होगा, अवसाद दुख होगा, तद अनुकृशता, बिल्कुल कृशता आएगी, क्षीणता होगी इंद्रियों की, इंद्रिया बराबर काम नहीं करेगी, शोष होगा, उश्वास होगा, उपदंश होगा, ज्वर यानी बुखार होगा, गुदज गदाह, बराबर है, गुदा के सारे रोग होंगे। कौन से कौन से, तो ये आगे बचा बताया है कि कौन से कौन से रोग होंगे, जैसे भगंदर होगा, जैसे अर्श होगा, मतलब पाइल्स होगा, ये सभी। क्षीणता होगी, सर्वधातु की क्षीणता होगी, बराबर है, खून की कमी हो जाएगी, शुक्र की कमी हो जाएगी। जायन्ते दुर्निर्वाराः पचन परिभवाः, पाचन की क्रिया मंद हो जाएगी, बराबर है। क्लीवता यानी कि नपुंसकता आएगी उसको, लिंग भंग मतलब उत्तेजित न होने की एक प्रकार की अवस्था आएगी। वामावश्याति योगात भजत इह सदा वाजीकर्माच्युतस्य, वाजीकरण नहीं करता है, जो इसमें ध्यान नहीं रखता है, उसको इतने सारे रोग होंगे। मतलब पाचन के संबंधित विकार, गुदा मार्ग के मलमार्ग के संबंधित विकार होंगे, धातु के संबंधित विकार होंगे, शक्ति का क्षय होगा, इंद्रियों की क्षीणता होगी। तो ये सारे कंपवात वगैरह वायु के जैसे आ, सारे रोग होंगे, ये सारे रोग उसको आ, ये वाजीकरण के अभाव से होंगे। इसके लिए वाजीकरण जरूरी है। तो अब देखते हैं वाजीकरण किसको करना चाहिए, किसको नहीं करना चाहिए, उसके लिए आ, कौन अयोग्य है पहले ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर बताया है कि वाजीकरण के लिए योग्य और अयोग्य कौन है। सबसे पहले देख लेते हैं कि वाजीकरण यानी क्या, कि हमने पहले देखा कि जो शुक्र का क्षरण हो रहा है उसको लेने का विशेष आहार, औषधि या कंसेप्ट है, उसको वाजीकरण कहते हैं। इसके लिए समझ में आ गई आपको कि ये है भाई इसको जो गृहस्थाश्रमी है, यानी जो मैथुन वगैरह क्रिया या तो आगे उसको करनी है या तो वो अभी गृहस्थाश्रमी में आ, मतलब ये ये कर रहा है। तो इसके लिए वाजीकरण के योग्य हो गए युवा व स्वस्थ पुरुष, बराबर है। अयोग्य कौन हुए? बाल व वृद्ध। इसके लिए ayurveda में बताया है वाजीकरण किसको औषधि आहार ऐसा लेना है जो वाजीकरण के योग्य है। तो यहाँ पर ayurveda में उम्र बताई है सोलह से सत्तर साल।
सोलह से सत्तर साल। तो यहाँ पर आ षोडशात आ सप्तति यौवनम, महाभारत में क्या बताया है? आ षोडशात आ सप्तति यौवनम, सोलह साल से लेकर सत्तर साल तक वाजीकरण के योग्य होता है। सोलह से नीचे का बच्चा भी नहीं और सत्तर के ऊपर का वृद्ध भी नहीं, तो बाल वर वृद्ध अयोग्य है। फिर आत्मवान व सदाचारी, ये क्यों करना है? उत्तम संतति के लिए करना है। इसके लिए आत्मवान व सदाचारी होगा तो वाजीकरण से वो योग्य उपयोग करेगा। दुरात्मा और दुष्ट होगा तो इसका मिसयूज करेगा, बराबर है। वो शक्ति तो प्राप्त करेगा लेकिन उसका उपयोग गलत जगह पर करेगा, वो ज्यादा स्त्रियों के साथ संबंध बनाएगा, समाज की स्थिति को डामाडोल करेगा, तो ये एक प्रकार के मिसयूज हुआ इसका। जैसे कोई छुरी है तो उसका दोनों उपयोग होता है, किसी का ऑपरेशन करके अच्छा भी कर सकते हो, किसी को मार भी सकते हैं। उसी तरह से वाजीकरण एक प्रकार का करण है, साधन है, उसका उपयोग न करे इसके लिए यहाँ पर अयोग्य बताया है दुरात्मा और दुष्ट। और आपको जानकर आश्चर्य लगेगा कि ayurveda के इस कंसेप्ट को जानते हुए, सिद्धांत को पालन करते हुए हम भी ऐसे लोगों की दवाई कभी नहीं करते हैं। हमको जब लग जाता है कि ये व्यक्ति दुरात्मा है, दुष्ट है, उसी दिन से हम कोई ना कोई बहाना बनाकर हमारी एक भी शक्ति का उपयोग व्यय वहाँ नहीं होना चाहिए, ये जानकर, क्योंकि पैसा तो कमाना नहीं हमको इस पद्धति से, ऋषि मुनियों के ज्ञान से। तो इसके लिए जो भी व्यक्ति ऐसा लगता है उसमें शास्त्र बताता है कि वो योग्य है ही नहीं, केवल वाजीकरण के लिए नहीं, चिकित्सा के लिए भी योग्य नहीं। तो ये किसके लिए है? तो आत्मवान व सदाचारी व्यक्तियों के लिए है। अब वाजीकरण के योग्य है कामी विलासी, यानी कि जो काम का उपभोग करता है, ऐसे विलासमय वातावरण में जीता है, लेकिन कौन ही है नहीं, व्यसनी और अति कामुक। देखिए यहाँ कामी ही अयोग्य है लेकिन अति कामुक अयोग्य है, बराबर है। विलासी योग्य है लेकिन व्यसनी अयोग्य है, बराबर है। व्यसन जिसको है तो वो अयोग्य है। फिर गृहस्थी व बहुपत्नीत्व, ये पहले के काल में था बहुपत्नीत्व, तो उसको तो वाजीकरण बहुत जरूरी होता था। आज के काल में गृहस्थी को बहुत जरूरी है। किसको अयोग्य है, कौन अयोग्य है? त्यागी और ब्रह्मचारी को वाजीकरण के आहार औषध नहीं लेने चाहिए, बराबर है, क्योंकि उसको वो मतलब एक साइकिल नहीं है उसके पास, बराबर है, वो, वो अवस्था नहीं है उसकी, जो अवस्था के बिना भी वो लेंगे तो, तो थोड़ी तकलीफ होगी, बोलिए, बराबर है। वो क्यों होगी, कैसे होगी, वो हम जानेंगे। फिर स्त्री क्लैब्य व क्लीब व्यक्ति, वो वाजीकरण के योग्य है। देखिए नपुंसकता के बहुत सारे प्रकार हैं, उसमें कोई कोई नपुंसकता वाले ये लेते थे, जैसे मानसिक दुर्बलता से नपुंसकता ही हो, बराबर है, तो साइकोसोमेटिक डिसीज कुछ हुआ हो तो वो व्यक्ति यदि क्लीब, क्लीब हो गया हो, नपुंसक हो गया हो तो ये ले सकते हैं। लेकिन जो जन्म से नपुंसक हो या स्त्री, स्त्री को मना किया है कुछ वाजीकरण द्रव्य लेने का, उसका क्यों मना किया है उसका कंसेप्ट हम जानेंगे। यह वाजीकरण का पूरा तंत्र एक ऐसा तंत्र है जिसके केंद्र में पुरुष है।
बाकी में ऐसा नहीं है। आप देखिएगा काय चिकित्सा, शालक्य तंत्र, शल्य तंत्र, अगद तंत्र, भूत विद्या, कौमार भृत्यम। कौमार भृत्यम के केंद्र में बालक है, एक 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 केंद्र बिंदु है, बराबर है। उसी तरह से जैसे कौमार भृत्यम में केंद्र बिंदु बालक है, कुमार है, उसी तरह से वाजीकरण में योग्य पुरुष है, वो भी सोलह से सत्रह साल का पुरुष, वो वाजीकरण का केंद्र बिंदु है, बराबर है। वो, वो उसी को केंद्र में रखते हुए तंत्र की रचना की है। तो स्त्री और नपुंसक यहां पर अयोग्य है। अब स्त्री को क्यों अयोग्य बताया? नपुंसक तो चलो समझ में भी आता है, लेकिन स्त्री को क्यों, उसकी बड़ी चर्चा है। स्त्री का पूरा का पूरा उसमें उसका शरीर की रचना और वाजीकरण द्रव्य से होने वाले प्रभाव, और खास करके एक बहुत बड़ा प्रभाव ये होता है, एक जानने जैसी बात है, स्त्री है ना वो ग्राहक है, यानी कि वो ग्रहण करती है, और पुरुष है वो देने वाला होता है। तो इसलिए पुरुष है वो देने वाला होने के कारण शुक्र का जो प्रदान होता है वो प्रदान पुरुष करता है, तो यहाँ पर स्त्री लेने वाली है। तो उसके लिए इसकी शक्ति कब बढ़ानी, कैसी बढ़ानी, वो एक वाजीकर का एक अलग योग है जो अभी पढ़ाने में नहीं है। ग्रंथ जो बने हैं वो आयुर्वेद के एक भाग का ही ग्रंथ बड़ा है, ग्रंथ में सब कुछ नहीं होता था। इसके लिए दो परंपरा थी, एक जो लाइन पढ़ता पढ़ाते थे वो एक गुरु परंपरा से शिष्य तक आता था, और कुछ चावियां आती थी, वो चावियां जो होती थी ना वो बिटवीन द लाइंस वाली बातें बताती थी। तो आज के काल में तो ये सभी पता होता है क्योंकि ये तो ग्रंथ में है, लेकिन हम कोई कोई बात ऐसी बताते हैं, इसमें से 20% बातें जो कोई ग्रंथों में या कोई आयुर्वेद कॉलेज में आपको कभी भी सीखने को नहीं मिलती है। बहुत सारे डॉक्टर हमको पूछते हैं और बहुत लोग ऐसा पूछते हैं कि ये तो सब आयुर्वेद में हम पढ़ते ही आपने क्यों चालू किया। पहले क्लास में ये प्रश्न आया था, लेकिन जब हमारे 3 वीडियो देख लिए तब उनको पता चला डॉक्टर को कि ये तो आयुर्वेद के कॉलेज में हम 6 साल गए, 5 साल गए, एमडी किया तो और 2-3 साल गए, लेकिन ये तो कभी न हमने जाना न तो सुना। वहां पर लाइन की बात भी कम आती थी, तो बिटवीन द लाइंस की बात थी कि तो बात ही अलग है। लेकिन यहाँ पर गुरु परंपरा से जो बात आती है वो ऐसी आती है, वो ग्रंथ में होता है वो भी होता है, लेकिन ग्रंथ में कुछ ताले लगाए होते हैं और उसकी चाबी कहीं और रखी होती है ताकि अयोग्य व्यक्ति उसको खोल न दे। वो खोल देगा तो गलत उपयोग करेगा। वो गुरु लोगों ने अलग-अलग जो चाबी रखी होती है वो शिष्य को कहते हैं कि भाई देखिए यहाँ ताला लगाया है चरक ने, लेकिन चाबी उसकी उस श्लोक में दी है। लेकिन उसके लिए भाई ज़रूरी क्या होता है, संस्कृत ज़रूरी होता है, उसके लिए दर्शन शास्त्र पढ़ना ज़रूरी होता है। बहुत सारे डॉक्टर हमको प्रश्न करते हैं कि मैंने संस्कृत नहीं पढ़ा, माने उसने, तो क्या हो गया इसमें, मैं चरक तो पढ़ रहा हूँ, मैं सुश्रुत तो पढ़ रहा हूँ। तो ऐसे लोगों के यहाँ बताया हमारे व्याख्याकारों ने, हमारे ग्रंथकारों ने कि सुश्रुतो न श्रुतो ये न, गुरु मुख से जिसने सुश्रुत सुना न हो। देखिए यहां पर क्या बताया, सुश्रुतो न श्रुतो ये न, सुश्रुत जिसने सुना नहीं। नहीं तो ऐसा नहीं बताते कि चलो व्याख्या भी पढ़ लिया, अनुवाद पढ़ लिया, पुस्तक कहीं से लाया, लेक्चर अटेंड कर दिए, नहीं। सुश्रुतो न श्रुतो ये न, गुरु मुख से श्रवण नहीं किया। वाग्भटो नहीं वह वाग्भटः, वाग्भट जिसको वाग्भट नहीं हुआ, यानी कि कंठस्थ नहीं हुआ, संस्कृत के श्लोक कंठस्थ नहीं हुए। फिर नाधितश्चरको ये न, चरक संहिता का जिसने अध्ययन नहीं किया। अध्ययन अध्ययन एक विधि है, आप याद रखिएगा। अध्ययन यानी ये नहीं है कि कॉलेज में जाकर लेक्चर अटेंड कर दिया और अध्ययन हुआ। अध्ययन एक विधि है। इसके लिए सुश्रुत संहिता पढ़ने में शिष्योपनीय अध्याय आता है, उसमें उपनयन कराया जाता है, उसको बैठना होता है शिष्य की तरह, गुरु के प्रति समर्पण का भाव आता है, तभी तो गुरु कुछ कहता है तो अंदर उतरता है। बाकी बेंच पर बैठकर सिगारेट पीकर, बाहर कैंटीन में जाकर, उसके बाद पैर पे पैर चढ़ाकर, शूज पहनकर, उसके बाद टाई कोट पहनकर वो लेखने को बैठता है और सिगारेट का पैकेट अंदर होता है, और वो कोई व्यक्ति यदि ऐसा पढ़ता है तब तो ayurveda का नाश ही समझना चाहिए। ये कोई शिष्य या तो ये कोई अध्ययन विधि नहीं हुई, अध्ययन विधि का ये प्रभाव है। तो वो गुरु का मौन भी वहां पर भाषा बन जाता है, गुरु का मौन भी वहां पर परम भाषा बनता है। यहाँ पर इसलिए ये चर्चा यहाँ पर आई नहीं है कोई ग्रंथ में, आप याद रखिएगा। गुरु परंपरा में इसकी बड़ी चर्चा है, मैं कभी इसके बारे में बताऊंगा। और खास करके जो लोग वाजीकरण के ऊपर कोई काम कर रहे हैं, यानी कि पीएचडी की थीसिस लिख रहे हैं, लिख रहे हैं, कोई भी ayurveda के डॉक्टर, उसके लिए हम इतने विषय उसको दे सकते हैं कि आपने तो वो विषयों का नाम भी नहीं सुना होगा। लेकिन कोई विद्यार्थी को एमडी करना है, पीएचडी करना है, उसको रस है, तो आप अवश्य हमारा संपर्क करें। हम इसकी बहुत सारी बातें आपको ऐसी बताएंगे जो ग्रंथों में नहीं है, लेकिन ग्रंथों में है, बिटवीन द लाइन से, लाइनों में नहीं है, बस इतना ही। हम ये नहीं दावा करते कि ग्रंथ के बाहर का बता, ग्रंथ में आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि वो बिटवीन द लाइन है। ग्रंथ में तो है लेकिन बिटवीन द लाइन से। तो यहाँ पर स्त्री अयोग्य कैसे, उसकी बड़ी चर्चा है, लेकिन अभी हम इतना ही जानेंगे कि वाजीकरण के वो अयोग्य है। अब आगे देखते हैं तो वाजीकरण प्रयोग विधि। अब अब सब समझ गया कि वाजीकरण की जरूरत तो है ही, तो वाजीकरण की जरूरत है तो प्रयोग विधि करे कैसे, बराबर ना। तो यहां पर बताया स्रोतस्सु शुद्धे अमले शरीरे, बराबर है, वृष्यम यदा नामितमत्ति काले वृषायते तेन परम मनुष्य तद्बृहणं चैव बलप्रदं च तस्मात् पुरा शोधनमेव कार्यं बलानुरूपं नहि वृष्य योगाः सेद्यन्ति देहे मलिने प्रयुक्ता क्लिष्टे यथा वाससी रक्त योगाः। चरक चिकित्सा स्थान का यह अद्भुत श्लोक। आप देखिए उन्होंने पहले उपमा क्या दे दी। उन्होंने बताया यदि दीवार के ऊपर कोई कलर करना है तो पहले का कलर पहले हमको निकालना पड़ेगा भाई, उसके बाद अच्छे से अच्छा कलर कितना भी अच्छा हो, पहले का कलर जब तक क्लीन नहीं होता है, दीवार साफ नहीं हो जाती है, तब तक कोई भी अच्छे से अच्छा कलर उसमें चिपक नहीं सकता है। जैसे मलिन वस्त्रों में अच्छा कलर नहीं हो सकता है, यथा वाससी रक्त योगाः, बराबर है, मलिने वाससी रक्त योगाः न भवन्ति न सिद्ध्यन्ति, बराबर है। मतलब जो मलिन वस्त्र है उसके ऊपर हम अच्छा कलर नहीं कर सकते। उसी के तरह मलिन देह में जब तक वो शोधन से पंचकर्म से शुद्ध नहीं हुआ है तब तक हम कोई भी प्रकार का वाजीकरण करेंगे उतना फल नहीं आएगा। इसके लिए पहले बताया स्रोतस्सु शुद्धेषु अमले शरीरे, स्रोत शुद्धि हो जाए, शरीर अमल हो जाए, बराबर है। तो वृष्यम यदा नामितमत्ति काले, बराबर है, तो वहीं पर वृष्य प्रयोग करने चाहिए, बराबर। तो ये करने के बाद ही क्या होगा, वृषायते तेन परम मनुष्य तद ब्रूहणम, तो ही ब्रूहण होगा चाहे बलप्रद होगा, बराबर। तस्मात् पुरा मतलब पहले शोधनमेव कार्यम, पहले शोधन ही करना चाहिए। बलानुरूपम नहीं वृष्य योगा, पहले वृष्य योगों का अनुरूप नहीं करना चाहिए, बलानुरूप शोधन करना चाहिए, बराबर। क्यों करना चाहिए तो उसका कारण बता दिया, बराबर है। इसके लिए सबसे पहले क्या करो, सबसे पहले जो गृहस्थी लोग हैं वो पहले पूरी शरीर की शुद्धन शोधन करे, उसके लिए संशोधन चूर्ण और गुरुकुलम में हम संशोधन वटी भी बनाते हैं। चरक चिकित्सा स्थान में ही उसका एक संसर्जन क्रम दिया है, वो हमने हमारी वैदिक गर्भ विज्ञान नाम की पुस्तक में पूरा संसर्जन क्रम लिखा है। वो यदि आपको आप चाहते हैं संसर्जन क्रम करना, घर पे ही आप ये शोधन कर सकते हैं। कुछ दवाइयाँ इसमें लिखी है उसको ले सकते हैं, औषध प्रयोग ले सकते हैं। उसको शुद्ध होने के बाद, और पंचकर्म भी जो लोग आ, कोई जगह पर ऐसे गांव में या छोटे नगर में रह रहे या आर्थिक स्थिति नहीं है कि वो कोई पंचकर्म करा सके, ऐसे समय नहीं है, तो क्या करते हैं हम लोग, घर पे पंचकर्म कैसे किया जाए ये हम पूरा का पूरा सिखाते हैं। इसके लिए हमारे गायनेक जो है, मतलब आयुर्वेद के गायनेक स्त्री रोग विशेषज्ञ, तो वो घर पे पंचकर्म कराने की एक व्यवस्थित पद्धति से वो सिखाते हैं। घर पे भी आप पंचकर्म कर सकते हैं, उसके वीडियो भी यूट्यूब में है। और खास करके पुत्रेष्टि याग जब करते हैं हम, तो पुत्रेष्टि याग में भी हम ये पूरा का पूरा सिखाते हैं कि किस तरह से उसको पंचकर्म घर पे करना है, ताकि घर पे लोग आसानी से कर पाए। और संस्कृत आर्य गुरुकुलम लगभग एक ऐसी संस्था है जो भारत भर में ये पूरे के पूरे विषय जनमानस तक ले जाने का पवित्रतम कार्य कर रही है। हमको ये है कि हमको कोई उसका पैकेज लेकर कमाना नहीं है, लेकिन वो घर पे पंचकर्म करे, नज़दीक के केंद्र में जाकर अपने शरीर का शुद्धिकरण करें, वो हम चाहते हैं। आप समझ गए? तो ये यहाँ पर चरक चिकित्सा स्थान में शोधन के बाद वृक्ष योग लेना है, ये बताया। अब उसको क्या नहीं खाना है, खास करके याद कर याद रखें, जो गृहस्थाश्रम में व्यक्ति है, जो ये सभी मतलब ये ऐसा जीवन जी रहा है, गृहस्थाश्रम की अवस्था है, उसमें क्या क्या नहीं खाना है, जो शुक्र का क्षय करती हो ऐसी वस्तुएं उसको नहीं खानी है। वो क्या होता है, तो इसके लिए भेषज्य रत्नावली में ये बहुत सुंदर श्लोक आया है, अत्यंतम उष्णम अत्यंतम उष्ण कटुतिक्त कषायम अम्लम, बराबर है। क्या बताया? अति गरम, अति तीखा, अति तिक्त, बराबर है, यानी कड़वा, कषाय, कषैला और अति खट्टा, इतना अति नहीं खाना है, बराबर है। भगवत गीता का श्लोक याद करिए, कटवम लवणात्युष्ण तीक्ष्ण रुक्ष विदाहिन आहारा राजसस्येष्टा दुख शोकमय प्रदाह। ये दुख शोकमय प्रदाह होता है, ऐसे आहार यहाँ पर यही शब्दों में बताया, अत्यंत उष्ण नहीं खाना है, अति गरम गरम नहीं खाना है, अति कटु अति तीखा नहीं खाना है, तिक्त अति कड़वा नहीं खाना। इसके लिए बहुत लोग नेचुरोपैथी के नाम पे नीम का रस लेते हैं, रोज गिलास भर के, आधा गिलास भर के, और गृहस्थी होते हैं हम उसको ना कहते हैं, शुक्र का क्षय हो जाएगा आपका अति कड़वा खाओगे तो। गृहस्थाश्रमी को अति कड़वा नहीं खाना है। नीम केवल चैत्र महीने में नीम का पंचांग, वो नीम का जो होता है वो नौ ही दिन खाना है, उसके वीडियो हमने बनाए है। बाकी नीम का रोज रस नहीं पीना है, उसे स्वास्थ्य नहीं आएगा। आयुर्वेद नीम को मानता है बहुत ही, इसके लिए एक बहुत जबरदस्त श्लोकोक्ति है कि भाई ने जब से कटवा दिया पिछवाड़े का नीम, तब से रोज आने लगे घर में वैद हकीम। मतलब जब से व्यक्ति ने पिछवाड़े का नीम कटवा दिया तब से वैद और हकीम आने लगे। भाई ने जब कटवा दिया पिछवाड़े का नीम तब से रोज आने लगे घर में वैद हकीम, तब तक नहीं आते थे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप कटोरा भर के नीम के पत्तों का रस पियो या नीम के पत्ते चबाओ। नीम का दातुन अवश्य कर सकते हो, लेकिन ऐसे रस वगैरह नहीं पी सकते हो, वो अति कड़वा हो जाएगा, शुक्र का क्षय करेगा वो। ऐसे बहुत सारे ऐसे पदार्थ हैं जो अति कड़वे हैं, वो नहीं लेने हैं। फिर क्षार, आज कितना क्षार, अजीनोमोटो क्षार है, कितने प्रकार के क्षार हम आहार में ले रहे हैं। बाहर से थाली मंगवाते हैं, क्षार ही क्षार उसमें आता है। खमन ढोकला खाते हैं, उससे क्षार वाले, बहुत सारी जगह पर क्षार यूज हो रहा है। नमकीन खाते हैं, क्षार वाली होती है, तो बहुत सारे क्षार यूज होते हैं। क्षारंच शाकम अथवा लवणाधिकंच, बहुत नमकीन वाले, मीठे वाले, नमक वाले पदार्थ खाते हैं। कामी सदैव रतिमान विनीताभिलाषी, कामी होता है सदैव रतिमान होता है, वनिताभिलाषी होता है। नो भक्षयेत इति समस्त जन प्रसिद्धि, ये तो बच्चा बच्चा जानता है कि ऐसा नहीं खाना चाहिए, समस्त जन प्रसिद्धि है। ये तो ये बता रहे हैं कि ये तो मैं हम केवल समस्त जन प्रसिद्धि है वो कह रहे हैं। अब आज आप देखिए, आज तो किसी को ये पता ही नहीं है, उस समय तो था, इसके लिए उन्होंने लिखा। आज किसको पता है क्या नहीं खाना क्या खाना, क्योंकि हमारे कोर्स में बचपन से लेकर केजी से लेकर पीजी तक कोई भी पुस्तक में ऐसा नहीं आता है कि ये खाना ही या नहीं खाना। विपरीत बातें बहुत आएगी, बराबर। लेकिन ये जो शास्त्र सम्मत होती है वो नहीं, इसके लिए संस्कृति आर्य गुरुकुलम ने अपनी सामाजिक जिम्मेदारी समझा समझकर इतना खर्च करके, यहाँ पर वीडियो बनता है खर्च है, अपलोड होता है खर्च है, एडिटिंग होता है खर्च है, यहाँ स्टाफ रखते खर्च है, पीपीटी बनाते खर्च है, यहाँ पाँच छः लोग जो इसी कार्य पे लगे हैं, तो ये खर्च करने के पर भी यूनिवर्सिटी लाखों रुपया लेकर भी शायद ही कोई ऐसा लेक्चर दे पाती हो। वो पूरे पूरे हमने जब अध्ययन किया तब तो हमने पाया ही, तब तो बहुत तप किया ही, लेकिन अभी जन सामान्य को, व्यक्ति को ये ज्ञान मिल सके इसके लिए प्रति वीडियो संस्कृति आर्य गुरुकुलम, ऐसे तो प्रति लेक्चर हजारों लाखों रुपया लोग लेते हैं, उसमें दम भी नहीं होता है, लेकिन यहाँ पर हजारों रुपया खर्च करके बिना किसी स्वार्थ के हम ये पहुंचा रहे हैं। लोग को, बहुत लोग तो ऐसा भी बता रहे कि यूट्यूब से पैसा आता है, पता है कितना आता है? महीने के बारह सौ। <laughs> ये मैं बता देता हूँ, महीने के बारह सौ यूट्यूब हमको ये आप जो देखते हैं उसके कारण एक हज़ार देता है, और हमारा खर्च होता है लगभग लगभग अस्सी हज़ार से नब्बे हज़ार मंथली। इसमें स्टाफ का ये सभी का चार लोग इसमें लगते हैं पूरा का पूरा, तो इसके कारण तो ये आप जान सकते हो क्यों करते हैं हम लोग, आप तक ये ayurveda का ज्ञान पहुंच जाए और इसकी कोई फरियाद नहीं हमको, ये खर्च करने पर भी हमको आनंद ही है, कोई दुख नहीं है। आप तक ये ज्ञान पहुंच रहा है और इससे भी आनंदित हम ज़्यादा होते जब आप इसको देख रहे होते हैं। तो ये हमने देखा कि क्या क्या नहीं खाना है। अब हम देखते हैं आगे कि वाजीकरण के द्रव्य, यानी कि द्रव्यभूत वाजीकरण क्या है, तो हम देखते हैं तो आहार, विहार और औषध। जैसे वाजीकरण का कंसेप्ट आया वो तीन, आहार, विहार और औषध। वाजीकरण आहार क्या है, मतलब उसमें तीन प्रकार होते हैं। एक वाजीकरण शुक्र जनन होता है, यानी कि वो क्या करता है, शुक्र की उत्पत्ति करता है। क्या करता है? शुक्र की उत्पत्ति करता है। एक होता है शुक्र का प्रवर्तन कराता है, यानी कि शुक्र को प्रवाहित व्यवस्थित हो जाए इस तरह से। जैसे एक होता है पानी का उत्पन्न करना, जब हम कोई बोर करते हैं तो पानी को उत्पन्न करते हैं, यानी कि पानी को निकालते हैं। लेकिन दूसरा ऐसा होता है पानी को बहाने के लिए रास्ता बनाना, तो ये होता है शुक्र प्रवर्तन कराना। शुक्र तो है भाई, लेकिन व्यवस्थित प्रवर्तन होना चाहिए उसका, व्यवस्थित रूप से प्रवर्तन हो बाधा बिना, इसके लिए ये होता है प्रवर्तन। और कितने ऐसी होती है वस्तुएं जो शुक्र जनन भी कराता है, प्रवर्तन भी कराता है, उत्पत्ति और अभिव्यक्ति।
प्रवर्तन, बराबर है, एक उत्पत्ति कराता है और एक उसकी अभिव्यक्ति कराता है बाहर। अब देखिए कोई कोई ऐसे शुक्र जनन आहार है जो शुक्र की उत्पत्ति करते हैं, उसमें क्या है? घृत, घी है। हमारे यहाँ घी को माना है, दुग्ध को। दुग्ध शुक्र की उत्पत्ति करता है, इसके लिए जब भी शुक्र का क्षय हो जाए तब गाय का दूध अवश्य पीना है आपको, ये आप याद रखें। और कोई कोई लोगों को यौन रोग हो जाए, शुक्र का क्षय हो जाए, उसको आप गाय जो चरती है ना उसमें हरे उड़द के जो छोटे छोटे मतलब जो द्रुम होते वो लगा दीजिए, उड़द उड़द वो दीजिए और उसमें गाय को चराइए। वो गाय चरकर आएगी, उसका दूध पी पिएगा वो व्यक्ति। हमने बहुत सारे प्रयोग किए हैं ऐसे कि जो अति संभोग से या जो ऐसी बाहर की हस्तमैथुन आदि जो करते हैं युवा लोग, उससे जिसका शुक्र बिल्कुल क्षय हो गया था, वो मरने के कगार पर आ गया था, भाग्य से वो यहाँ आ गया। हमने उसको ब्रह्मचर्य की बात की, अलग वातावरण में रखा और उसके बाद उसको इस तरह का दूध पिलाया, बहुत अच्छा उसको हो गया। तो ये हमने देखा दुग्ध के प्रयोग के द्वारा, क्योंकि जो बताया है ayurveda, सद्य शक्ति करम पयः, सद्य शुक्र करम पयः, सद्य शुक्र और शक्ति की प्राप्ति दुग्ध कराता है, घी कराता है। तो क्या करता है? शुक्र जनन है। फिर विहार में प्रसन्नता समनिद्रा आदि, प्रसन्न जितना व्यक्ति रहेगा उसका वो शुक्र उसमें बराबर रहेगा। लेकिन दौर्मनस्यम, दौर मन रहेगा, वो टेंशन में रहेगा, व्यग्र रहेगा, तो शुक्र जनन नहीं होगा उसका, आप याद रखिए। इसके लिए ब्रह्मचर्यम आयुष्याणाम सूत्र जैसे दिया है, उसी तरह से दौर्मनस्य का भी दिया हुआ है। तो ये यहाँ पर विहार में प्रसन्नता और समनिद्रा आया तो शुक्र जनन बराबर होगा। औषध में शतावरी मुसली वगैरह खाएंगे तो उत्पत्ति होगी, यानी शुक्र की उत्पत्ति होती रहेगी। इसके लिए शतावरी मुसली रोज खाना चाहिए, किसको? जो गृहस्थी है उसको दूध के साथ, बराबर है। अब दूसरा देखते हैं प्रवर्तन, यानी उत्पत्ति में तो नहीं करता है, लेकिन जो उत्पन्न शुक्र है उसका व्यवस्थित प्रवर्तन हो जाए। प्रवर्तन नहीं होता है तो गृहस्थाश्रम में जो संतुष्ट तृप्ति है वो नहीं होती है। तो शुक्र का बराबर प्रवर्तन भी होना चाहिए। तो प्रवर्तन नहीं होता, वो नहीं होता है तो प्रवर्तन भी होना चाहिए योग्य रीति से। तो इसके लिए मांस यानी कि उड़द, राजमास यानी एक प्रकार का वो भी समिधान्य है राजमास, ये सब लेना है, बराबर है। तो ये उड़द वगैरह खाने, इसके लिए विद्यार्थी को है ना वो उड़द नहीं खाने हैं, क्योंकि वो शुक्र प्रवर्तन कराता है। देखिए जो शुक्र प्रवर्तक है ना वो विद्यार्थियों को नहीं लेना है, सन्यासियों को नहीं लेना है।
बराबर। इसके लिए विद्यार्थी को लेंगे तो प्रवर्तन होगा, तो उसको क्या होगा, काम बढ़ेगी। देखिए प्रवर्तन कराने वाला है ना, वो धक्का देता है, धक्का देता है ना, तब क्या होता है, अपने में एक काम का आवेग आता है, बराबर है। तो विद्यार्थी को उड़द देंगे तो काम का आवेग आएगा, विद्यार्थी को ड्राई फ्रूट में काजू देंगे काम का आवेग आएगा, वो प्रवर्तक है। ayurveda का साइंस देखिए, मैं गारंटी देता हूँ, वर्ल्ड की सारी पथी आप देख लीजिए, इतना सूक्ष्म विचार एक पर भी है। जनन प्रवर्तन, जनन प्रवर्तन दोनों साथ में किस किस द्रव्यों में है। ऋषि की बुद्धि को तो सलाम है लाख लाख। ये ऋषि की बुद्धि ही ये सब जान सकती है सूक्ष्म तत्व को। बाकी तो आपके सब छाले पाले और पत्ते वाले वैद्य, वो पत्ते वाले डॉक्टर, वो वो डाइट, वो डाइट, वो डाइट, उसमें केवल पत्तों का रस। उसको बताए वाजीकरण क्या है, गृहस्थाश्रमी को क्या लेना चाहिए क्या नहीं लेना चाहिए, इसका अंश भी वहाँ पर नहीं है। जिसको आप लाखों रुपया देकर डाइट सिस्टम लेते हो या तो फिर लाखों व्यूज उसके आते हैं, उसमें ये सभी है नहीं। ये ऋषि के ज्ञान का, ऋषि की ही प्रतिभा का कमाल है। तो ये हम देखते हैं कि ये उड़द है, काजू है, ये सब शुक्र प्रवर्तन कराते हैं, इसके लिए उसको नहीं लेने हैं, बराबर है। और लास्ट शुक्र जनन प्रवर्तक ये है, आहार विहार औषध क्या है, वो जनन भी कराते हैं प्रवर्तन भी कराते हैं। उसमें क्या क्या है, क्षीरपाक औषधीय घृत वगैरह है, बराबर है। नदी तट चांदनी रात, ये सभी शुक्र जनन भी कराते हैं प्रवर्तन भी कराते हैं। औषधियों में कस्तूरी भंगा गांजा इत्यादि है, बराबर है। ये शुक्र जनन भी कराते हैं और प्रवर्तन भी कराते हैं, तो ये दोनों में काम आते हैं, मतलब उत्पत्ति भी कराते हैं, प्रवर्तन का मार्ग भी सरल कराते हैं। तो ये देखिए, ये तीनों हमने बताई यहाँ पर। कोई कोई वस्तुएं आहार विहार और औषध ऐसी है जो शुक्र जनन कराती है, कोई कोई औषधि ऐसी है जो शुक्र प्रवर्तन करानी है। शुक्र प्रवर्तन कराना वो विद्यार्थियों को, ब्रह्मचारियों को, सन्यासियों को मना है। इसके लिए विहार में देखिए स्त्री स्पर्श, संस्मरण आदि क्या कराता है, शुक्र प्रवर्तन कराता है। शुक्र प्रवर्तित तुरंत होता है स्त्री स्पर्श से, उसके संस्मरणों से। इसके लिए विद्यार्थी को ये भी निषेध है, ये भी निषेध है, सन्यासियों को भी निषेध है। औषधियों में विद्यार्थियों को देखे कौचा नहीं खाना है, अकल करा नहीं खाना है, क्योंकि उसका प्रवर्तन हो जाएगा। सन्यासियों को भी ये नहीं खाना है। देखिए यहाँ पर सूक्ष्मता देखिए यहाँ पर, बराबर है। तो ये शुक्र प्रवर्तन और कोई कोई वस्तुएं दोनों कराती है। तो ये ये हमने अभी ये देखा। तो अभी ये पूरा का पूरा वाजीकरण जो है वो कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। तो अब हम आगे बढ़ते हैं उसमें वाजीकरण के उपाय। तो इसमें ऐसे तो वाजीकरण एक हमने कंसेप्ट देख लिया किसको किसको अलग अलग रूप से लागू होगा। अल्पवीर्य व्यक्ति है, बराबर है, उसको आप्यायन कराना है, मतलब उसके तृप्ति कराने के लिए उसको किया जाता है। उसमें अध्वगंधादि चूर्ण, अश्वगंधा घृत, मकर ध्वजवटी वगैरह दिया जाता है। फिर दूषित वीर्य वाली व्यक्ति है, उसको पहले वीर्य शोधन करना होता है, उसके लिए प्रसादन होता है, उसमें वीर्य शोधन चूर्ण, पुष्पधन वारस, नारसिंह चूर्ण वगैरह दवाइयाँ उपयोग में आती है, प्रयोग किया जाए। अत्यंत क्षीण व्यक्ति है, मतलब यहाँ अल्पवीर्य है तो उसका वीर्य ही अल्प है, लेकिन अत्यंत क्षीण हो गई, कोई रोग हो गया, क्षीणता आ गई, उसके बाद उसका उपचय किया जाता है। उपचय में कल्याण घृत, शक्तिवर्धक गुटी का चंद्रोदय रस दिया जाता है। शुष्क वीर्य जिस व्यक्ति का हो गया है, शुक्र कम हो गया, शुक्र सूख गया है, उसमें शुक्र जनन कराने के लिए शुक्र जनन किया जाता है, उसके लिए शुक्र जनन को शतावरी घृत बलादि चूर्ण दिया जाता है। और स्वस्थ व्यक्ति में प्रहर्ष प्रहर्षण कराने के लिए उसको जो मैंने बताया था उत्तम संतति के लिए, तृप्ति के लिए वीर्य स्तंभन वटी वानरी गुटी का फलघृत वगैरह का प्रयोग होता है। तो ये यहाँ पर पांच प्रकार के व्यक्ति जो दिए हैं वो पांचों को ध्यान में रखते हुए पांच प्रकार के अलग अलग उपाय बताए हैं, बराबर है। ये पांच प्रकार के उपाय है ये, और इसके लिए अलग अलग वाजीकरण औषध बताए गए हैं। अब हम अंत में देखते हैं कि वाजीकरण के कुछ सामान्य प्रयोग दिए हैं जो प्रत्येक गृहस्थी को करने चाहिए। तो यहाँ पर बताया है सुश्रुत चिकित्सा स्थान पे, इसको चिकित्सा स्थान पे इसलिए लिया गया क्योंकि बहुत सारे रोग इसके कारण होते हैं जो प्रॉपर वाजीकरण द्रव्य नहीं लेते हैं, तो इसके लिए वाजीकरण द्रव्य लेना एक प्रकार की चिकित्सा है क्योंकि उससे वो रोग दूर हो जाते हैं। तो यहाँ पर बताए पिप्पली मांसशालिनाम यवगोधूमयोस्तया चूर्ण भागे समेस्तेस्तु घृते पल्लिकां पचेत ताम भक्षयित्वा पित्रा तु शर्करा मधुरम पय नरश्चटकवत् गच्छेत् दशवारान् निरंतरम। यहाँ पर व्यक्ति काम शक्ति से तृप्त, मतलब काम शक्ति बढ़ जाती है, किससे? एक प्रकार की पोली बताई है। तो वो पुली का पोली कैसे खानी है? पीपली एक प्रकार की औषधि है, बराबर है। और क्या है? मांसशाली नाम उड़द, बराबर है, यव जौ है, फिर गोधूम यानी गेहूं है, बराबर है। ये सब का समान भाग करना है और इसको घी में मिलाकर एक पुली बना देनी है और वो पुली को खाकर आपको घी शक्कर मतलब दूध पीना है, मतलब साखर वाला, और मधु खाना है, हनी खाना है। तो ये ताम भिक्षु पीत्वा तो शर्करा मधुरम पयः, मतलब सॉरी मधुर पय माने कि ये आ, मतलब मीठा दूध यानी कि शर्करा वाला दूध, तो ये करने से उसकी काम शक्ति बढ़ जाती है। आप देखिए देखिए ये पूली खाने के बाद ये दूध पीना है, ऐसा अनुपान बताया है। ये एक प्रयोग है। दूसरा प्रयोग है अश्वत्थ फलमूलत्वक श्रृंगादि सिद्धम पयोनरः। अश्वत्थ का पंचांग है, जो आप अश्वत्थ यानी पीपल, पीपल का पीपल की जो कोमल त्वचा होती है, उसके जो फल होते हैं, वो पंचांग का पूरा का पूरा एक घृत बना देना है और उससे हनी के साथ लेने से क्या होता है, वो भी एक प्रकार का प्रयोग है, उससे भी वाजीकरण होता है। ऐसे बहुत सारे प्रयोग दिए हैं सुश्रुत में, खास माषाणाम फलम एकंतु संयुक्तम शोद्र सर्पिषा, हनी और घी के साथ जो उड़द खाते हैं, उड़द का लोट खाते, अवलीय अलीय पयम पीत्वा, मतलब उसका मिक्स करके जो दूध पीता है वो वाजी भवेन नारी, यानी कि वो भी वाजीकरण का उत्तम प्रयोग है। गुष्टिनाम वृद्धवत्सानाम मासा मासापर्ण भृताम गवम, देखिए यहाँ पर मैंने जो गाय का प्रयोग बताया ना, गुष्टिनाम वृद्धवत्सानाम, जिसका बच्चा बड़ा हो गया हो, ऐसी गाय जो हरे उड़द के जो जो छोटे छोटे मतलब जो छोड़ होते हैं, मतलब जो एक उगे हुए होते हैं, उसमें चरने जाती है गाय, उसका क्षीर लेकर तत्क्षीरम तत्प्रशंसोति बलकामेषु जंतुषु, इसका दूध उत्तम काम में आता है वाजीकरण के लिए, बराबर बल के लिए। ये एक प्रयोग यहाँ पर सुश्रुत संहिता में चिकित्सा स्थान में बताया है। और यहाँ पर क्षीरमांस गणा सर्वे काकोल्यादिश्च पूजितः वाजीकरण हेतुरी तस्मात् तत्तु प्रयोजयेत, यानी कि क्षीर मांस, मांसाहारी प्रजा के लिए यहाँ मांस बताया है, ये गणा सर्वे। फिर काकोल्यादिश्च पूजितः, काकोल्यादि गुण गण चिकित्सा स्थान में बताया गया है सुश्रुत संहिता में। वो काकोली क्योंकि काकोली से वो गण शुरू होता है, जैसे काकोली, क्षीर काकोली, जीवक है, उसमें ऋषभक है, मांसपर्णी है, फिर मेदा, महामेदा इत्यादि औषधि है, अमृता है, काकड़ासिंगी है, वंशलोचन है, ये सारी अठारह प्रकार की औषधियाँ बताई है यष्टि मधु सहित। वो अठारह प्रकार की औषधियों में से आज आठ नहीं मिल रही है, आठ नहीं मिल रही है, इसके लिए भाव प्रकाश में ये आठों के प्रतिनिधि बताए। लोग बहुत कहते हैं ना भाव प्रकाश मध्यकालीन ग्रंथ है, आर्ष नहीं है। अरे आपको संस्कृत का कुछ पता भी नहीं है कुछ, आप कौन निर्णय करने वाले होते हो कौन ऋषि है और कौन नहीं है। आपको ये लगेगा कि चरक हो गए चार हजार साल पहले तो ऋषि है, और सोलहवीं सदी में भाव मिश्र जी हुए, भाव प्रकाश अद्भुत ग्रंथ दिया, और ऋषि नहीं है। आप और आपको कोई संस्कृत का दो वाक्य नहीं आता है और आप निर्णय करते हो। अभी दो लड़कों ने मुझे प्रश्न किया था कि वो तो आर्ष ग्रंथ नहीं है। अब आपको पता भी है क्या न्याय व्याकरण पता भी है कि क्या तरीका है आर्ष और अनार्ष के सिद्ध करने का? आपने कहीं पढ़ लिया दो वाक्य और आप बस पोपट पाठ पढ़ने लगे, उदार ज्ञान से बनने लगे आप ज्ञानी, वो आर्ष से अनार्ष है। अब देखो ये ये है ना वा, ये, ये आप कभी खोल नहीं पाते, या आठ मिल नहीं रही है तो काकोलियादि गण पूरा का पूरा दिया है, केवल पूरी जानकर जो वात का शमन करता हो, पूरा का पूरा वाजीकरण पूर्ण फलदायी होता हो, ऐसे अठारह औषधियां बताई है काकोलियादि गण में। आप पढ़ लेना सुश्रुत संहिता खोलकर, वो काकोलियादि गण है वो वाजीकरण हेतु ही तस्मात् तत्तु प्रयोजयेत। ये वाजीकरण गल का सेवन करना चाहिए पूरी औषधियों का, लेकिन आठ नहीं मिल रही है तो आठ के स्थान पर कौन सी कौन सी ले, इसके लिए वहां पर भाव मिश्र जी ने भाव प्रकाश ग्रंथ में स्पष्टता की है कि उस समय ये औषधियां मिल रही थी, आज ये औषधियां नहीं मिल रही है, तो आप क्या करो, तो ऋषभक के स्थान पर आप बला का प्रयोग करो, आप इसके स्थान पर अश्वगंधा का प्रयोग करो, मेदा मेदा अभाव है अश्वगंधा, मेदा मिल नहीं रही है तो अश्वगंधा का प्रयोग करो, ओ नहीं मिल रही तो इसका प्रयोग करो। वो सूक्ष्म दृष्टि ऋषि ही वो बता सकता है, उसको ही द्रव्य गुण वीर्य विपाक और प्रभाव पता है, वो उन्होंने वहां पर बताया है ताकि हम आज भी एक काकोल्यादि गण का प्रयोग कर सके। तो ये पूरी की पूरी हमने आज वाजीकरण की बात जानी। ऋषि की सूक्ष्म बुद्धि को वंदन करते हम, जिन्होंने ये शुक्र का साइंस बताया और अनेक रोगों से पीड़ित, अनेक रोगों से जो हम पीड़ित होने वाले थे, अनेक रोग हमको होने वाले थे, उससे हमको बचा लिया और उत्तम संतति को प्राप्त करने का मार्ग प्रशस्त कर दिया, ताकि ये भारत की प्रजा सब रीति से उत्तम बनकर जगत गुरुत्व पुनः प्राप्त कर सके। तो ये वाजीकरण के लिए आज इतना ही। अगले वीडियो में हम रसायन की बात जानेंगे, जो आयुर्वेद की दो पाक कही जाती है। एक पाक है वाजीकरण और दूसरी पाक है रसायनम। इसी से आयुर्वेद गगन को छूता है। पूरी पद्धति और पथियों में आयुर्वेद का विज्ञान सर्वश्रेष्ठ है, ये निर्विवाद सत्य है, क्योंकि ये रजस्तमोभ्याम विनिर्मुक्ता, ऐसे ऋषि मुनिय रज और तम से विनिर्मुक्त होकर तपो और ज्ञान बल से ही उन्होंने सत्य का साक्षात्कार करके पूरा के पूरे आयुर्वेद को ज्ञान से भरा है। पूरा आयुर्वेद सत्य से भरा है, पूरा का पूरा आयुर्वेद निष्ठा से भरा है, प्रामाणिकता से भरा है, पूरा का पूरा आयुर्वेद है वो एक समर्पण भाव से भरा हुआ है। यही बात सीखकर हम भी इसमें ज्ञान लेंगे, पावित्र्य लेंगे, प्रावीण्य लेंगे, साथ में पवित्रता लेंगे, समर्पण का भाव लेंगे। ये सब हमको भगवान धन्वंतरी प्रदान करे और आयुर्वेद सीखने के लिए हमारी गति को और थोड़ा तीव्र करे, हमारी बुद्धि को और थोड़ा सूक्ष्म करे, हमारी शक्ति को और बढ़ाए, हमारी मति को और और हमारी संकल्प शक्ति को भी दृढ़ करे। ऐसी प्रार्थना करके हम ये वीडियो की मतलब ये वर्ग की समाप्ति करते हैं। नमामि धन्वन्तरिमादिदेवं सुरासुरैर्वन्दितपादपद्मं लोके जरारोगभयमृत्युनाशं तातारमीशं विविधौषधीनाम्।